सब्सक्राइब आज हम सभी यहां पर देख रहे हैं वो आजादी हमें रातों रात नहीं मिली इस आजादी के लिए भारत के कई विर्षपूतों ने अपने प्राणों की आभूतिया दी है आज वदेंद्रता दिवस के इस शुप अबसर पर हम सब उन सभी विर्षपूतों को श्रधान जिल देते हुए नमन करते हैं हम प्रती वर्ष 15 अगस्त को स्वतंत्रिता दिवस के रूप में मनाते हैं क्योंकि 15 अगस 1947 को भारत ने करी वर्षों के बाद आजादी की पहली सुबह की प्राप्ति की थी इस दिन पहली बार भारत के प्रिदान मंत्री पंडिचवाह लाल अज भारत को आजाद हुए 75 वर्ष हो चुके हैं और आज भी भारत के प्रिदान मंत्री लाल के लिए पर राश्रद्वस तिरंगी को फहरा कर पूरे देश को स्वतंत्रता दिवस के शुब काम नाये देते हैं आओ जुब कर सलाम करें उन्हें जिनकी जिन्दगी में मुकाम आया है किसकदर खुश नसीब हैं वो लोग जिनका लवू भारत के काम आया है स्वतंत्रता संग्राम की शुरुवात तब से हुई जब मंगल पांडे नाम करांतिकारी को ब्रेटिश वाशन के अंग्रेश अधिकारी में पोली मारी थी तब ही से संपोन भारत देश वासियों ने अंग्रेशों के खिलाफ आवाज उठाई हमें और हमारे देश को ब्रेटिशों से यह आजादी इतनी आफसानी से नहीं मिली है देश की आजादी पाने के लिए बहुत से क्रांतिकारी से नानियों ने वलिदान दिया जैसे की महात्मा गांधी, सुवाश्टरंद्र गोस, मंगल पांडे, बाल गंगाधर तिलग, पंडित चवाहलालनेहु, लोकमानी तिलग, लालालाज पत्राय और खुदी रामभोस आभी आजादी की लड़ाई लड़ने के लिए महात्मा गांधी ने सत्याग्रा आंदोलन चलाया, और कई बार तो उन्हीं जेल भी चाना पड़ा, लेकिन उन्होंने हार नहीं मानी, क्योंकि उनका एक मात्र लक्ष बारत देश को ब्रेटिश शासन से आजादी दिलाना था, और काफी अत्याचार सहने और संघर्ष करने के पस्चार फलस्वरूपिवे सफल भी हुए, उन्हीं स्वतंत्रता सिनानियों के नाम पुच्चंद लाई में हैं, आजादी की कभी शाम नहीं होने देंगे, शहीदों की कुर्बानी बदनाम नहीं होने देंगे, बची हो जो ए तर्वे स्वतंत्रता दिवस की बहुत-बहुत शुप काम नाई, और साथी पार्षत सचिन बाबु सैने, पिता ठाकूर दास्तैने, वार नंबर आठ, मलियानापुरा, निकाय, बड़ा गाउं, जनपर जासी, की ओर से समस्त गाउं वासियों, नगर वासियों और छेत्र वासियों को स्वतंत्रता दिवस और रक्षा बंधन की बहुत-बहुत शुप काम नाई, और साथी पार कारियों में से पंचायत भवन, नगर सुंद्री करण, रोड बनवाना, इंटर लॉकिंग कराना, नगर की सफाई अभियान, इत्यादी और ये अपने नगर में और भ वच्छ रहेगा इंडिया, तभी तो स्वस्थ रहेगा इंडिया, और इन दिनों आई फ्लू बहुत तेजी से फैल रहा है, तो हमेशा घर से बाहर जाते समय चश्मी का प्रयोग अवश्य करें, अपनी आखों को साफ पानी से धुएं, अगर आपके आस-पास किसी को आई फ्लू हुआ है, तो उसके संपर्क में जाने से पहले चश्मी का प्रयोग चरूर करें, खुद भी बचें, दूसरों को भी बचाएं, धन्यवाद और देखते रहें, अपडेट मेडिया 24 इंटु 7 लेज़ चाएं जोस्तों, वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को शेयर करना बिलकुल भी ना भूलें, मैं आप से मिलती हूँ अगले वीडियो में, तो तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए और खुश रहिए धन्यवाँ